तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं जो कि एक signal app के बारे में है। Signal app दोस्तों आपको पता होगा कि बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है, जो कि व्हाट्सअप का बिल्कुल अल्टरनेटिव में आ रहा है। तो उसके लिए मैंने एक वीडियो अलग से बना रखी है जिसको कैसे आप रजिस्टर करेंगे और कैसे यूज़ करेंगे, जिसका लिंक मैं आई बटन भी दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। तो आज मैं आपको उससे उसी signal app के कुछ पांच या उससे बोल सकते हैं कुछ ऐसे यूनिक फीचर बताने वाला हूँ जो उस ऐप के अंदर हैं और जो कि बहुत अच्छे हैं प्राइवेसी रिलेटेड। तो उन ऐप उन फीचर्स को कैसे यूज़ करेंगे और कैसे इनेबल करेंगे तो वो बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इस फीचर के लिए आपको signal app के जो फीचर्स बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने signal app में जाना होगा। ऐप में जाने के बाद आपको पर्टिकुलर एक चैट में जाना होगा। उस चैट में जाने के बाद जो सबसे पहला फीचर बताने वाला हूँ वो है डिसअपीयरिंग मैसेज को लेके। आप यहाँ पर जाएंगे थ्री डॉट में, आप कन्वर्सेशन के ऊपर यहाँ पर डिसअपीयरिंग मैसेज का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप मिनिमम पाँच सेकंड से लेकर मैक्सिमम आप वन वीक तक इसमें डिसअपीयरिंग मैसेज का टाइम सेट कर सकते हैं, जो कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको मिल रहा होगा five second, thirty second, one minute, five minute, thirty minute, one hour and six hour. ये आप देख रहे हैं बहुत सारे आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। तो मैं आपको एक डेमो करके बता देता हूँ। ये मैंने पाँच सेकंड का सिलेक्ट करा और यहाँ पर मैंने यहाँ पर कुछ भी मैसेज लिख के टाइप कर दिया। अब देखेंगे मैसेज सेंड होने के बाद डबल टिक के बगल में आपको एक घड़ी सी दिख रही है जो घूमने जा रही है। अब देखेंगे पाँच सेकंड बाद ये हट डिलीट हो जाएगा। तो वो जो घड़ी घूम रही है पाँच सेकंड बाद यहाँ पर डिलीट कर देती है। ये पर्टिकुलर फ़ोटोज़ पे और आपकी चैटिंग से सब में काम करेगा। फ़ोटोज़, वीडियो जो भी आप सेंड करेंगे, मैं आपको फ़ोटोज़ भी सेंड करके बता देता हूँ। तो अगर आप फ़ोटोज़ में भी जाएंगे तो ये फ़ोटोज़ में भी सेम यही वर्क करेगा। तो यहाँ जाते हैं, कोई भी फ़ोटो को मैं उठा के यहाँ से कर देता हूँ सेंड। तो आप देखेंगे ये फ़ोटो भी पाँच सेकंड बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी। तो ये जा रही है फ़ोटो, तो अभी देखिएगा पाँच सेकंड बाद ऑटोमेटिक फ़ोटो डिलीट हो गई। तो डिसअपीयरिंग मैसेज का ऑप्शन बहुत ही शानदार इसमें दिया गया, आप पर्टिकुलर टाइम सेट कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट फीचर बता रहा हूँ वो भी है फ़ोटोज़ के ऊपर, फ़ोटो सेंड के ऊपर। दोस्तों होता क्या है, कुछ ऐसी फ़ोटोज़ होती हैं जो अपने साथ रहती हैं पर जिनका फेस हम क्लियर नहीं दिखाना चाहते हैं किसी को। कोई फ़ोटोज़ देख रहे हैं तो कंबाइन में अपने साथ दो चार लोग हैं तो अपन चाहते हैं कि किसी और का फेस ना दिखे या किसी का भी फेस उस फोटो पे हाईलाइट ना हो या फ़ोटो ब्लर हो जाए। तो आप इसके अंदर बहुत शानदार तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना है यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक और पर्टिकुलर आपको उस फोटो को खोलना है जिस फोटो को आपको ब्लर करके सेंड करना है या जिस जो फोटो आपको सेंड करना है। तो लाइक ये मैंने अपनी फ़ोटो उठाई, मैंने यहाँ सेंड पे गया। यहाँ पर आप देखेंगे आपको जो पेन के बगल में आपको यहाँ दिख रहा है ये आइकन सा बना हुआ, आपको उस आइकन पे क्लिक करना है। आइकन पे आएंगे तो आप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं ब्लर अपने हिसाब से, ऐसे करके ब्लर सेट भी कर सकते हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपको फेस को ब्लर करना है तो आपको ब्लर फेस पे ऐसे क्लिक करेंगे तो फेस आपका ऑटोमेटिकली डिटेक्ट होकर ब्लर हो जाएगा। जितने भी फेस होंगे उस फोटो को डिटेक्ट करके ये ब्लर कर देगा, जो कि बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है। मैंने अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ को करके देखा, बहुत अच्छे से ये वर्क कर रहा है। तो आप सिंपल इसको राइट क्लिक करके यहाँ से सेंड और कुछ एडिट भी करना है तो एडिट भी कर सकते हैं और डायरेक्ट यहाँ से सेंड कर सकते हैं, जो कि मुझे बहुत शानदार फीचर लगा ब्लर फेस वाला। सिक्योरिटी रीज़न के हिसाब से देखा जाए तो बहुत शानदार फीचर है। उसके बाद जो मैं तीसरा ऑप्शन बताने वाला हूँ उसके लिए आपको जाना है यहाँ थ्री लाइन में। यहाँ जाने के बाद आपको जाना है प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाना है। जैसे ही आप प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो सबसे ऊपर आपको ऑप्शन मिल रहा है स्क्रीन लॉक का ऑप्शन। स्क्रीन लॉक वाला ऑप्शन को आप जैसे ही इनेबल करेंगे तो उसके नीचे आपको एक screen lock in inactivity time out वाला ऑप्शन भी मिल रहा है। इसके लिए आप पर्टिकुलर टाइम सेट कर सकते हैं, बट अभी विदाउट टाइम मैं आपको बता देता हूँ उसको यूज़ कर सकते हैं। टाइम कर देंगे तो उस टाइम बाद लॉक हो जाएगा ऑटोमेटिक। अब मैंने स्क्रीन लॉक लॉक वाला ऑप्शन ऑन कर लिया। ऑन करने के बाद मैं इसको बंद करके बाहर आ गया हूँ। अब आप अपनी तरफ से नोटिफिकेशन को नीचे करेंगे तो आपको एक नीचे ऑप्शन मिल रहा है signal app का, जिसमें लिखा हुआ है सिग्नल इज़ अनलॉक्ड. तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप यहाँ से लॉक सिग्नल कर देंगे। तो अब होगा क्या, मैं जैसे signal app को खोलूँगा तो मेरा फेस या आपका जो भी आपका पैटर्न पिन या जो आपका फिंगरप्रिंट लगा तो ये आपसे मांगेगा। जैसे मैंने फिंगरप्रिंट सेट कर रखा है तो अब फिंगरप्रिंट मांगने के बाद ही अनलॉक होगा। तो सिक्योरिटी रीज़न से आप इसको लॉक कर सकते हैं। इवन कोई आपका नॉर्मल मैसेज भी आएगा तो भी वो लॉक ही दिखाएगा जब तक ये लॉक रहेगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आप जाएंगे यहाँ पर प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे ही, तो आप यहाँ पर अपनी पर्टिकुलर अपने हिसाब से टाइम भी सेट कर सकते हैं कि इस टाइम बाद ऑटोमेटिक लॉक हो जाए। तो ये हो गया, बहुत अच्छा फीचर है स्क्रीन लॉक का। उसके नीचे आपको एक ऑप्शन और मिल रहा है इनकन्वीनियंट कीबोर्ड नाम से। इनकन्वीनियंट कीबोर्ड, इनकन्वीनियंट होता क्या है दोस्तों, इसको ये बोल सकते हैं न्यू प्राइवेट फीचर होता है। ये आपने देखा होगा कोई कोई ब्राउज़र में ब्राउज़र में आपको मिलता है प्राइवेट ब्राउजिंग के लिए ब्राउजिंग प्राइवेट टैब। यहाँ पर टैब में क्या होता रहता था, अगर ब्राउजिंग अगर आप प्राइवेट टैब में जाके कोई ब्राउजिंग करते हैं तो वहाँ पर कोई हिस्ट्री सेव नहीं होती, कोई भी डेटा सेव नहीं होता है। तो ये इनकन्वीनियंट कीबोर्ड भी लाइक ऐसा ही है। यहाँ पर होगा कि अगर आप इस मोड पे क्लिक करके इस मोड पे करने के बाद आप कुछ भी करेंगे तो वहाँ आपका डेटा सेव नहीं होगा। तो देखेंगे कैसे, मतलब अगर आप कीबोर्ड को यूज़ करेंगे और कुछ आप किसी को भी सेंड करेंगे तो वहाँ आपका डेटा सेव नहीं होने वाला है। तो ये बहुत शानदार फीचर है आपको दिया हुआ है। कोई भी टाइप करेंगे, जैसे आपकी कुछ टाइप करते हैं कीबोर्ड सेव हो जाते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, तो यहाँ पर ये टाइप नहीं होने वाला। आप देख रहे हैं यहाँ पर इनकन्वीनियंट का आइकन आपको दिख रहा होगा। तो आपकी फुल सेटिंग यहाँ पर जो भी चैटिंग रहेगी फुल सिक्योरिटी रहेगी, आपका कोई भी डेटा सेव नहीं होंगे, आपके की ऑटो वर्ड्स कोई सेव नहीं होंगे। तो बहुत शानदार फीचर लगा मुझे। उसके बाद जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों वो भी है प्राइवेसी में जाएंगे, यहाँ सबसे नीचे जाएंगे तो आपको ऑप्शन मिल रहा है एक रजिस्ट्रेशन लॉक का फीचर मिल रहा है। तो ये रजिस्ट्रेशन लॉक होता क्या है दोस्तों, अगर आपको याद होगा आपने तब अपने मोबाइल में तब अपना ये सिग्नल को इंस्टॉल करा होगा तो बाय डिफ़ॉल्ट आपने यहाँ पर पिन क्रिएट करे होंगे। तो पिन होता है, पिन के हिसाब के ही ये रजिस्ट्रेशन की है। तो यहाँ पर है क्या, जैसे आप रजिस्ट्रेशन की को लॉक को ऑन कर देंगे तो होगा क्या, ये आपसे बोलेगा जो आपने पिन बनाया था वो पिन को अगर आपको याद है तो ठीक है, अगर वो पिन अगर आप भूल जाएंगे उसके बाद अगर आपने ये ऑप्शन को ऑन कर दिया, उसके बाद अगर आप signal app को कहीं से लॉगिन करना चाहेंगे तो सात दिन तक आपका अकाउंट लॉगिन नहीं होगा, लॉग आउट रहेगा, क्योंकि आपके पास पिन याद नहीं है। अगर आपको पिन याद होगा तो आप लॉगिन कर सकते हैं, मतलब कि सिक्योरिटी रीज़न से बहुत शानदार फीचर है। तो आप इसको ऑन कर देंगे तो जब भी अगर आपको पासवर्ड याद है, अपना पिन याद है तो आप कहीं भी इसको लॉगिन कर पाएंगे ओटीपी और पिन के थ्रू। बट अगर आपको ओटीपी तो अगर आपके पास आ रहा है और पिन नहीं है तो आपके पास सात दिन तक इसको लॉगिन नहीं कर पाएंगे। तो ये ध्यान रखिए, अगर आप पिन आप याद कर सकते हैं तो ही इसको ऑन, ऑन करिएगा, नहीं तो ऑन मत करिएगा।
उसके बाद जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों है क्या, अब क्या है, इसका डिमांड ज़्यादा बढ़ रही है, बढ़ रही है signal app की, आपको पता होगा। अब लोग इसमें ज्वाइन कर रहे हैं तो आपको एक नोटिफिकेशन सी आ रही होगी बार बार पेंडिंग नोटिफिकेशन की, this contact and join this signal, बहुत सारे नोटिफिकेशन आ रहे होंगे, ये इन बंदों ने इनको ज्वाइन कर लिया है। उन नोटिफिकेशन को अगर आप नहीं चाहते हैं उसके लिए आपको जाना नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे और सबसे नीचे आएंगे आपको कॉन्टैक्ट ज्वाइन सिग्नल का बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑन रहता है, आपको कर देना है इसको ऑफ, तो अब कोई भी आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगी जो कोई ज्वाइन कर रहा है। अगर आपको देखना है किन किन का ज्वाइन है तो आपको जाना होगा यहाँ पर अपने यहाँ पर इस लाइन पे, यहाँ जाने के बाद आपको उसको व्हाट्सएप की तरह यहाँ पर रिफ्रेश का ऑप्शन आपको दिया गया है, यहाँ पर रिफ्रेश कर लेंगे तो जो भी नए कॉन्टैक्ट या लेटेस्ट कॉन्टैक्ट ज्वाइन हुए होंगे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, जो कि अच्छा खासा फीचर यहाँ पर ये जो फीचर के अंदर नॉर्मल जो सब में मिल जाता है। और जो एक लास्ट फीचर बताने वाला हूँ वो है स्क्रीनशॉट को लेके। दोस्तों होता क्या है, अपन यहाँ पर कोई भी ऐप मतलब कोई भी चैटिंग करते हो कुछ भी करते हो तो कोई भी इसका स्क्रीनशॉट ले लेता है, बट अगर आप इस प्राइवेसी को ऑन कर देंगे स्क्रीन सिक्योरिटी वाले की तो कोई भी उसके स्क्रीनशॉट नहीं ले पाएगा, अगर लेगा तो वहाँ पर एरर आ जाएगा। बट अगर मैं इसको ऑन करूँगा तो मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग भी बंद हो जाएगी, आपको नॉर्मल मैसेज दिखाई देगा कि एरर का। तो मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद मैं बाहर आऊँगा, या बाहर कहीं भी नहीं आऊँ, ऑन कर लिया है। अब मैं स्क्रीनशॉट लूँगा तो आपको एक नीचे नोटिफिकेशन मिलेगी, सॉरी इसको ऑन करना पड़ेगा, इसको ऑन कर लिया मैंने। ऑन करने के बाद मैं मेन स्क्रीन पे आऊँगा, मैं यहाँ पर लेता हूँ स्क्रीन रिकॉर्ड। आप देखेंगे यहाँ पर can not take the screenshot due to security reason यहाँ पर आ जाएगा। ये पर्टिकुलर चैट वाले के उस पर ही कॉलम पे काम करेगा, उसके अलावा ये काम नहीं करता। तो अब मैं इसको यहाँ से वापस ऑफ कर देता हूँ ताकि मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग वापस चालू हो जाए। तो दोस्तों जो कि मैंने बहुत अच्छे अच्छे इसके फीचर्स आपको बताएं जो काम के फीचर, तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।